Dosto Aaj के इस video में हम बात करेंगे ई श्रम कार्ड की ओर से जो निकाली गई एक नई योजना जो कि nipun yojana kya hai. साथ ही इस योजना में अगर आप भाग लेना चाहते हैं तो कैसे इसके लिए रजिस्ट्रेशन करेंगे, कैसे इसका ट्रेनिंग ले सकते हैं, जिसकी पूरी जानकारी बताएंगे। क्योंकि अगर आप एक ई श्रम कार्ड धारक होंगे, आपके नंबर पर इस प्रकार मैसेज गया होगा भारत सरकार की nipun yojana का लाभ ले, जिसके लिए रजिस्ट्रेशन बिल्कुल शुरू हो चुका है और बिल्कुल फ्री में इसके लिए ट्रेनिंग दी जाती है। इस योजना के बारे में हमने डिटेल में एक video बनाकर जानकारी दिया था। अगर अभी तक आपने वो video नहीं देखा तो इस video को देखिएगा, ये योजना क्या है, कैसे इसमें पार्टिसिपेट करना है और कितना लाभ मिलेगा, क्या लाभ मिलेगा, ये पूरी जानकारी हमने इस video में कवर किया, जिसका लिंक video डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे या ये video खत्म होगा वहाँ मिलेगा। पहले इस योजना के बारे में समझ लीजिए। यह सारी जानकारी समझना चाहते हैं हिंदी में तो आइएगा online update S T M dot in के Website पे, और यहाँ पे सरकारी योजना में eshram card nipun yojana 2022 मिलेगा, जिस पे क्लिक करेंगे एक आर्टिकल मिलेगा जिसमें हमने सारी जानकारी बताया कि ये योजना क्या है, इसमें कौन भाग ले सकता है और साथ ही ट्रेनिंग का कैसे आपको लाभ लेना है, ये पूरी प्रोसेस हमने आपको समझाया है। आकर आप पढ़ लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल आपके लिए है। रजिस्ट्रेशन बिल्कुल फ्री में स्टार्ट हो चुका है। जो भी इच्छुक लोग हैं जो ट्रेनिंग लेना चाहते हैं वो ट्रेनिंग कर सकते हैं। nipun yojana के बारे में समझिए। nipun yojana एक ऐसी योजना है भारत सरकार की जो आप जिस भी फील्ड का इच्छुक रखते हैं, जिस भी फील्ड का श्रमिक है, आप चाहते हैं उस फील्ड का और भी ट्रेनिंग ले, ये ट्रेनिंग बिल्कुल ऑन स्पॉट कराई जाती है, यानी जहाँ जो काम होती है वहाँ जाकर आपको ट्रेनिंग दी जाती है। और ट्रेनिंग करने के बाद आपका जो एक सर्टिफिकेट है वो भी मिलता है और साथ ही इससे आपको रोज़गार में और भी वृद्धि होने की संभावना होती है और साथ ही आपको विदेश जाने का भी अवसर यहाँ से मिल सकता है, जिसके लिए रजिस्ट्रेशन करना होगा। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको रिडायरेक्ट करेगा इनके ऑफिशियल Website पे, आपको रिडायरेक्ट करेगा इनके ऑफिशियल Website पे, स्किल इंडिया के पोर्टल पे। इसका मकसद है कौशल भारत, कौशल भारत का निर्माण करना, जिसके लिए आपको सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है, जिसके लिए एक ऑप्शन मिलता है कैंडिडेट का। सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। जब कैंडिडेट पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का फॉर्म आएगा और यहाँ पे दो ऑप्शन आता है। आपको second option I want skill myself, जिस पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद इस प्रकार लोडिंग लेगा, थोड़ा सा आपको वेट करना होगा। अब आपके सामने इसका रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुलता है जो कि स्किल के लिए है, जो कि स्किल ट्रेनिंग आपको मिलता है। कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन फॉर्म है। समझिएगा, फॉर्म भरना बेहद आसान है, कोई भी मिस्टेक करेंगे तो थोड़ा सा समस्या आपको होगा। यहाँ से जो भी अगर आप टाइटल लगाते हैं मिस्टर एम एस यानी मिस्टर वो लगाएंगे जो पुरुष है, और ये वो लगाएंगे जो महिलाएं हैं।
उसके बाद उनका जो भी फुल नेम होगा वो फुल नेम डालेंगे अपने ई श्रम कार्ड के अनुसार। अपने गार्जियन के तौर पे पिताजी का नाम है ई श्रम कार्ड पे तो उनका नाम डालिएगा। डेट ऑफ बर्थ के लिए कैलेंडर मिल जाता है, यहाँ से सबसे पहले ईयर जो भी आपका होगा आप सेलेक्ट कर लीजिएगा, मंथ को सेलेक्ट करिएगा, जो डेट होगा उसको यहाँ से सेलेक्ट करिएगा। फिर अपना जेंडर को सेलेक्ट करिएगा, ईमेल आईडी है तो आप डालिए, अन्यथा छोड़ सकते हैं। मोबाइल नंबर डालिएगा। साथ ही यहाँ पे देखेंगे ऑनर मोबाइल नंबर, तो आप खुद का मोबाइल नंबर भी दे सकते हैं या अपने पेरेंट का भी दे सकते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग चुन सकते हैं। अगर सेल्फ चुनते हैं, ये जो नंबर दिए हैं वो किनका है, आपका है या आपके पिताजी का है, वो आप यहाँ पे बताएंगे। साथ ही यहाँ पे देखेंगे प्रेफरेंस टाइमिंग आप यहाँ से चुन सकते हैं। कॉलिंग का अगर कभी भी लगे उनको कोई जानकारी आपसे चाहिए तो कॉलिंग कितने बजे वो कर सकते हैं, जिसकी जानकारी चुन सकते हैं। अल्टरनेट नंबर है तो दे सकते हैं, व्हाट्सअप नंबर है तो दे सकते हैं। अपना लैंग्वेज, जिस लैंग्वेज में आप बात करना चाहते हैं, जिस लैंग्वेज वो लैंग्वेज को आप चुन सकते हैं। उसके बाद ये नीचे आएंगे, एजुकेशन पूछा जा रहा है, आप कहाँ तक पढ़े हुए हैं। बहुत सारे लोग पढ़े होते हैं, अगर आप नहीं पढ़े हैं, पाँचवीं तक है या आठवीं तक पढ़े हुए हैं, उसकी जानकारी आप यहाँ से बता सकते हैं। जहाँ तक भी आप पढ़े हुए हैं चुन लीजिएगा, या मिनिमम आपको फाइव क्लास का ऑप्शन है, आप इसको चुन सकते हैं। उसके बाद लोकेशन एड्रेस है, अब उसके बाद यहाँ पे अपना पिन कोड डालेंगे, किस स्टेट से आप इसमें रजिस्ट्रेशन करते हैं उसकी जानकारी बताएंगे, साथ ही अपना डिस्ट्रिक्ट को चुनेंगे। अब यहाँ पे प्रेफरेंस आपको चुनना है। प्रेफरेंस का मतलब है कि जो भी सेक्टर में आप काम करते हैं, जिस भी प्रकार के, अगर मान लीजिए आप एक मजदूर है, मजदूर में भी अलग-अलग प्रकार के मजदूर होते हैं। बहुत सारे मजदूर ऐसे होते हैं जो कृषि से जुड़े हुए होते हैं, तो आप कृषि चुन सकते हैं। बहुत सारे ऐसे मजदूर होते हैं जो बिल्डिंग से जुड़े होते हैं, बहुत सारे ऐसे मजदूर होते हैं जो आ, भोजन वोजन से जुड़े हुए होते हैं। तो यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन है, आप उनको चुनेंगे अपने अकॉर्डिंग। जब ये सेक्टर चुनेंगे उसके अकॉर्डिंग सब सेक्टर आपको आएगा। जैसे अगर मान लीजिए आपने एग्रीकल्चर चुना तो एग्रीकल्चर में आप किस प्रकार के काम करते हैं उसकी जानकारी आप चुन सकते हैं। अब उसके बाद यहाँ पे देखेंगे जॉब रोल आपका क्या है उसको भी आप चुनेंगे। थोड़ा सा आपको वेट करेंगे, ये आने में थोड़ा सा समय आपको लगेगा। अब यहाँ पे एसोसिएटेड प्रोग्राम है, ये ऑप्शनल में है, आप चाहे तो इसको चुन सकते हैं, अन्यथा इसको ब्लैंक छोड़ेंगे। अब इंटरेस्टेड इन आपसे पूछा जा रहा है कि देखिए आप किस प्रकार से इच्छुक है। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट है, ये ट्रेनिंग आपको जो मिलेगा प्रधानमंत्री कौशल ट्रेनिंग योजना के तहत मिलेगा। अगर आप उसके तहत लेंगे तो इसको चुनेंगे। अगर आप चाहते हैं कि हम ट्रेनिंग यहीं से लें लेकिन वहीं से हमारा कहीं ना कहीं रोजगार भी हो जाए, कहीं ना कहीं सिलेक्शन हो जाए, तो सेकेंड ऑप्शन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप चाहते हैं कि नहीं हम पैसा देकर कोर्स करें तो थर्ड ऑप्शन आपके लिए रोजगार मेला के थ्रू चाहते हैं ट्रेनिंग लेना तो ये आपके लिए है। सबसे बेटर सेकेंड नंबर ऑप्शन है, उसको चुनेंगे। यहाँ पे टर्म्स इनका जो भी है, टर्म एंड कंडीशन जो भी इसकी पॉलिसी है जिसको आपको पूरा करना होगा। I am not robot पे क्लिक करेंगे और एक ऑप्शन मिलता है सबमिट का, जिस पे क्लिक करेंगे।
इस प्रकार आपका जो रजिस्ट्रेशन है कंप्लीट होता है। आपको एक यूज़र आईडी और पासवर्ड दे दिया जाता है। इस यूज़र आईडी और पासवर्ड की मदद से आपको लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के लिए इसी पोर्टल पे एक ऑप्शन मिलता है लॉगिन का, जिस पे क्लिक करेंगे और जो यूज़र आईडी पासवर्ड अभी आपको मिला है उसको डालेंगे। एक ऑप्शन मिलता है लॉगिन का, जिस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद इस प्रकार आप पोर्टल में लॉगिन होते हैं। लॉगिन होते ही सबसे पहला काम करना होता है, आपको जो अभी पासवर्ड मिला है पुराना, उस पासवर्ड को डालेंगे। नया पासवर्ड आप जो भी बनाना चाहते हैं उसको डालेंगे और उसी को फिर से कंफर्म करना और एक ऑप्शन मिलता है रीसेट री लॉगिन, जिस पे क्लिक करना है। इस प्रकार आपका जो पासवर्ड है वो रीसेट होता है। फिर से आपको जो यूज़र आईडी मिला था उसको डालेंगे, नया पासवर्ड आपने जो भी बनाया उसको डालेंगे और लॉगिन वाले पे क्लिक करेंगे। इस प्रकार आप पोर्टल पे लॉगिन होते हैं। सबसे पहला काम करना होता है आपको प्रोफाइल कंप्लीट करना होता है। एक ऑप्शन मिलता है माई प्रोफाइल, जिस पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखेंगे टोटल आपको पाँच स्टेप को पूरा करना होगा। पहला स्टेप आपका पर्सनल डिटेल जो है फिलअप है। आप दूसरा डिटेल है कॉन्टैक्ट डिटेल, जिस पे क्लिक करेंगे आप एक बार, या आपको यहाँ पे देखेंगे फर्स्ट प्रेफरेंस के तौर पे यहाँ पे आपने जो भी डिटेल डाला है वो देखने को मिलता है। अब यहाँ पे आपको पहला काम करना होता है, नीचे स्क्रॉल करेंगे तो फ़ोटो एक अपलोड करना होता है जो तीन एम बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। जैसे यहाँ से चूज करके अपलोड करेंगे तो ये अपलोड हो जाएगा, आपका मोबाइल नंबर देखने को मिलता है। साथ ही नीचे देखेंगे आपका कुछ डिटेल जो है देखने को मिलता है। यहाँ पे जो डिटेल आपका बचा हुआ है उस डिटेल को डालेंगे। जैसे आपसे पूछा जा रहा है आपका शादी हो चुका है या अनमैरिड है उसकी आप जानकारी बताएंगे, या सिंगल है वो भी बताएंगे। आपका जो भी स्टेट होगा जिस राज्य से आप रहते हैं उसको चुनेंगे, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट होगा उसको चुनेंगे, माता जी का नाम जो भी होगा उसको डालेंगे। उसके बाद नीचे आएंगे, आपका जो भी कैटेगरी होगा वो आप चुनेंगे। उसके बाद जो भी रिलीजन आपका होगा, जिस धर्म से आप आ रहे होंगे उस धर्म को यहाँ से चुनेंगे, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब है। उसके बाद यहाँ पे अगर कोई दिव्यांग है तो वो बताएंगे, यस करेंगे, अन्यथा नो पे क्लिक करेंगे। तो इस प्रकार आपका पर्सनल डिटेल जो है सेव होगा। फिर आपसे आधार नंबर, आईडी कार्ड के तौर पे आप आधार नंबर है तो आप उसको चुनेंगे। उसके बाद जो भी आपका आधार नंबर होगा, यहाँ से आधार नंबर को चुनने के बाद आधार नंबर को डालेंगे और नीचे आपको आना है। यहाँ पे आपका जो भी परमानेंट एड्रेस है जिसको डालना है, पिन कोड आएगा, उसी अकॉर्डिंग नीचे आपको आना है। जो भी आपका तहसील होगा यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। फिर जो भी आपका सिटी होगा, सिटी को यहाँ से आप क्या करेंगे चुन लेंगे और या विलेज को चुन लेंगे। उसके बाद जो भी आप पार्लियामेंट्री होगा उसको सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। तो इस अकॉर्डिंग आपको ये जो पांचों डिटेल है जिसको आपको पूरा कर लेना है। पूरा करने के बाद आपको एक ऑप्शन यहीं पे आपको मिलेगा, आपको यहाँ पे देखेंगे माई डैशबोर्ड का या ऊपर में आपको मिलता है, जिस पे आपको क्लिक कर लेना है। अब यहाँ से आपको क्या करना, चेक करना होगा कि आपके एरिए में जहाँ से आप ये ट्रेनिंग करना चाहते हैं वो ट्रेनिंग आपके कहाँ पे होगा, जिसके लिए एक ऑप्शन मिलता है व्यू ट्रेनिंग सेंटर, जिस पे क्लिक करेंगे, जिसके लिए ऑप्शन मिल जाता है जिस पे आपको क्लिक कर लेना है। जितने भी ट्रेनिंग सेंटर चलाए जा रहे होंगे वो आपको देखने को मिलेगा। लेकिन आप प्रॉपर आप अपने स्टेट के अपने डिस्ट्रिक्ट को देख सकते हैं, जैसे जो भी आपका स्टेट होगा उसको आप चुनेंगे, साथ ही आपका जो भी सेक्टर होगा जिस प्रकार के आप ट्रेनिंग लेना चाहते हैं उसको चुनेंगे, और जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट होगा यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट का लिस्ट आता है जिसको आप चुन लेंगे यहाँ से। उसके बाद आपका जो भी जॉब रोल होगा यहाँ से आप उसको भी चुनेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अप्लाई फिल्टर पे क्लिक कर देना है। इस प्रकार आप देख पाएंगे कि आपके जो एरिया है जहाँ नियर में कहाँ ट्रेनिंग सेंटर चलाई जा रही है उसकी आप जानकारी यहाँ से देख सकते हैं। फिर यहीं पे आपको माई डैशबोर्ड का ऑप्शन मिलता है जिस पे क्लिक कर लेना और यहाँ पे देखेंगे व्यू माई बैच, आप इस पे क्लिक करके आप अपनी बैच की भी जानकारी देख पाएंगे। साथ ही जो भी आपका ट्रेनिंग सेंटर होगा जिसकी भी सिलेक्शन आपका होगा, आप जाकर उस ट्रेनिंग सेंटर पे जाकर छः मंथ का ट्रेनिंग होता है जिसको आप कंप्लीट करेंगे। साथ में आपको एक सर्टिफिकेट प्रोवाइड की जाएंगी और आपका जो भी नॉलेज है जिसको और भी दुगुना तीन गुना आप कर सकते हैं इस ट्रेनिंग को करने के बाद। इसमें प्लेसमेंट की जो भी प्रोसेस होती है जो इस भी सेंटर से आप करते हैं वहीं से आपको जहां भी रोजगार के लिए अगर रिक्वायरमेंट होती है, जहां किसी भी प्रकार की ज़रूरत होती है तो वहीं से आपको सिलेक्शन के लिए भेजा जाता है। तो इस प्रकार इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं जिसकी हमने पूरी जानकारी आपको समझाया है। फिर भी कोई डाउट है, कन्फ्यूजन है, कमेंट करिए। और साथ ही हमने सारी जानकारी को इस आर्टिकल में लिख रखा है, तो जाकर आप सारी जानकारी को इस आर्टिकल में पढ़कर समझ सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।